इस वीडियो में हम लोग चैप्टर वन पढ़ने वाले हैं। चैप्टर वन का question answer A to Z solve करेंगे। चैप्टर का नाम है पटना से नाथुला की यात्रा। पटना कहाँ है आपको पता ही है, बिहार की राजधानी पटना। और नाथुला कहाँ है? नाथुला है सिक्किम में। सिक्किम भारत का एक राज्य है। सिक्किम आपको सबसे ऊपर देखने को मिलेगा। सिक्किम के लेफ्ट में नेपाल देश है, राइट साइड में भूटान देश है, ऊपर चाइना है, तो सिक्किम के ऊपर चीन है और नीचे तो पता ही है भारत का राज्य रहेगा। और क्या, सिक्किम एक पहाड़ी इलाका है। तो लेखक पटना से नाथुला की यात्रा करते हैं, यानी बिहार से सिक्किम की यात्रा करते हैं। और बीच में जो पड़ जाता है ना, बीच में पश्चिम बंगाल पड़ जाता है, ठीक है, तो वहाँ पर जो दार्जिलिंग मिलता है ना, दार्जिलिंग, तो वहाँ पर वो घूम लेते हैं। उसके बाद वो नाथुला चले जाते हैं सिक्किम में। तो कहाँ कहाँ घूमते हैं वो? दार्जिलिंग के पहाड़ी घूमते हैं और फिर नाथुला घूमते हैं। तो वहाँ पर प्राकृतिक दृश्यों का नज़ारा बहुत ही सुंदर दिखता है, उसका वो आनंद लेते हैं दार्जिलिंग का, और फिर चले जाते हैं नाथुला की यात्रा करने। नाथुला कहाँ है? देखिए सिक्किम में तो है, बता दिया आपको। देखिए नाथुला कहाँ आपको तो बता दिया सिक्किम में है, लेकिन एग्जैक्ट कहाँ, वो सिक्किम और चाइना के बॉर्डर पर पड़ता है। इसलिए चाइना का जो सैनिक है और भारत के जो सैनिक है, वीर सैनिक, उनके बीच में क्या लड़ाई झगड़ा होते रहता है, ठीक है। तो नाथुला कहाँ? सिक्किम और चीन के जस्ट बॉर्डर पे है। तो पढ़ेंगे, बताइए, तो बताएंगे। फर्स्ट है, किन दो राजधानियों की बात लेख में की गई है? तो लेख में बिहार की राजधानी पटना और सिक्किम की राजधानी गंगटोक की बात की गई है। सिक्किम की राजधानी गंगटोक की। तो देखिए बिहार से वो यात्रा करते हैं, कहाँ से? पटना से, और सिक्किम के नाथुला तक जाते हैं। तो बीच में है ना वो राजधानी भी पहुंचते हैं। पश्चिम बंगाल के जो दार्जिलिंग है वहाँ तो पहुँचते हैं, साथ ही साथ सिक्किम के राजधानी गंगटोक भी वो घूमते हैं। तो लेख में दो चीज़ का बातचीत हुआ, पटना और गंगटोक का। उत्तर हो जाएगा बिहार के राजधानी पटना और सिक्किम के राजधानी गंगटोक की बात लेख में की गई है। हो गया आंसर। सेकंड है, सुबह के समय बर्फ से ढकी कंचनजंगा की चोटी कैसी दिखती है? सूरज के प्रकाश में सात गो रंग रहता है, जिसको श्वेत प्रकाश कहते हैं। कौन कौन रहता है? देखिए कैसे याद कर सकते हैं, बैजानी हपी नाला, बैजानी हपी नाला, बै से बैगनी, जा से जामुनी, नी से नीला, ह से हरा, पी से पीला, ना से नारंगी और अंत में लाल, ला से लाल। जो दूरी यात्रा करना रहता है तो ज़्यादा दूरी यात्रा कौन कर पाता है? लाल रंग ही कर पाता है, जिसके कारण सूर्य जब उगता है और सूर्य जब डूबता है तो लाल रंग का प्रकाश ना पृथ्वी पर ज़्यादा पहुंच पाता है। जो सूरज है ना पृथ्वी से कब दूर होता है सबसे ज़्यादा? सबसे ज़्यादा दूर होता है जब वो उगते रहता है तब और डूबते रहता है तब। और सबसे कम दूरी पे कब रहता है? बारह बजे दोपहर के हम सिर पे रहता है। देखिए लाल रंग का तरंग दैर्ध्य ना सबसे ज़्यादा होता है। सूर्य उगते के समय और सूर्य डूबते के समय लाल रंग का प्रकाश ज़्यादा पहुंच पाता है पृथ्वी पर, जिसके कारण वो क्या है, जिसके कारण वो लाल दिखता है, ठीक ना, लाल। तो टू में पूछा जा रहा है सुबह के समय बर्फ से ढकी कंचनजंगा की चोटी कैसी दिखती है? तो कैसे दिखती है? सतरंगी दिखती है, सतरंगी। सत मतलब सात, रंगी मतलब रंग, तो सात रंग है सूरज के प्रकाश में मिला हुआ। तो बर्फ से जब गुजरता है ना तो उसका जो सातों रंग है ना लगभग लगभग अलग हो जाता है, जिसके कारण जो कंचनजंगा की चोटी है एकदम सतरंगी दिखती है, मतलब सात रंग की दिखती है। तो उत्तर हो जाएगा सुबह के समय बर्फ से ढकी कंचनजंगा की चोटी सतरंगी दिखती है। देखिए कंचनजंगा जो पहाड़ है, पर्वत है, वो कहाँ है? वो है सिक्किम में है, सिक्किम में। आपको बता दें भारत के जम्मू कश्मीर से होते हुए, ठीक है ना, जम्मू कश्मीर लद्दाख से होते हुए भारत के अरुणाचल प्रदेश तक हिमालय है, ठीक है ना। हिमालय क्या है? हिमालय पर्वतों की श्रेणी है, उसमें ढेर सारा पहाड़ है। तो हिमालय कोई पहाड़ नहीं है, हिमालय पर्वतों की श्रेणी है, लेकिन उसमें ढेर सारा पहाड़ है। तो हिमालय के पर्वतों की श्रेणी है तो उसमें एक पहाड़ कौन है? कंचनजंगा है। कंचनजंगा की खासियत क्या है? यह भारत की सबसे ऊंची चोटी है, भारत की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। और कहाँ है? भारत के सिक्किम राज्य में है। अगर पूरी दुनिया की बात करें ना तो कंचनजंगा की चोटी वो क्या है? थर्ड नंबर पे आता है ऊंचाई के मामले में, ठीक है। तो कंचनजंगा की ऊंचाई कितना है? Eight five eight six metre है। कितना है? Eight five eight six metre. देखिए फर्स्ट में कौन आता है? माउंट एवरेस्ट आता है। माउंट एवरेस्ट ये कहाँ है? नेपाल में है। ये सबसे ऊंचा पहाड़ है, सबसे ऊंचा। इसकी ऊंचाई कितना है? Eight eight four eight metre. अब देखिए सेकंड नंबर पे कौन आता है? सेकंड नंबर पर गॉडविन आस्टिन आता है, इसको शॉर्ट में के टू बोलते हैं। इसकी लंबाई कितना है? लंबाई यानी ऊंचाई कितना है? Eight six one one metre. और ये दुनिया में है ना सेकंड नंबर पे आता है। और ये कहाँ है? पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर में है, ठीक है। आपको हिंदी के फर्स्ट चैप्टर में पढ़ाए थे, जितना सारा राज्य था सबके बारे में बताए थे, केंद्र शासित प्रदेश के बारे में बताए थे। तो उसमें बताया था ना जम्मू कश्मीर और लद्दाख के बारे में। तो देखिए जम्मू कश्मीर है ना, उसका छोटा सा भाग पाकिस्तान के पास है, ठीक है, और बाकी भाग हमारे देश के पास है। तो छोटा सा भाग जो कश्मीर पाकिस्तान के पास है ना, उसको पी ओ के बोलते हैं, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर। हिंदी में बोलते हैं पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर।
थ्री है, कंचनजंगा की चोटी पर बर्फ क्यों जमी रहती है? तो आप सोचिए, कंचनजंगा थर्ड नंबर पे जो आ रहा है ऊंचाई के मामले में पूरी दुनिया में पहाड़, तो इस पे क्या रहेगा, बहुत ठंडा रहेगा। जैसे जैसे ऊपर बढ़ते हैं ना तो ठंडा बढ़ते जाता है और ऑक्सीजन की मात्रा घटती जाती है। तो ठंडा बढ़ेगा तो पानी क्या हो जाएगा, बर्फ में बदल जाएगा। बर्फ में बदलने के लिए उसको कम से कम जीरो डिग्री सेल्सियस चाहिए, जीरो डिग्री सेल्सियस और कम रहेगा, माइनस में जाएगा, minus one, minus two, minus three, तो वो और बर्फ में बदल जाएगा, एकदम कठोर हो जाएगा। थ्री में पूछ रहा है कंचनजंगा की चोटी पर बर्फ क्यों जमी रहती है? तो उत्तर हो जाएगा कंचनजंगा की चोटी पर ठंड बहुत अधिक होने के कारण बर्फ जमी रहती है। तो ठंडा बहुत ज़्यादा होता है तो पानी क्या है बर्फ में बदल जाता है, और ऊपर जो बादल रहता है ना, कंचनजंगा के ऊपर जो बादल रहता है तो उसमें पानी रहेगा, तो पानी क्या होता है बर्फ में बदल जाता है। तो पानी का वर्षा नहीं होता, वहाँ पर बर्फबारी होता है। फोर है, आपको सूर्योदय या सूर्यास्त के समय का दृश्य कैसा लगता है? ठीक है, सूर्योदय के समय और सूर्यास्त के समय, लेकिन इसको तोड़िए, इसको तोड़िएगा तो क्या बनेगा, सूर्य प्लस उदय बनेगा। और इसको तोड़िए सूर्यास्त को तो सूर्य प्लस अस्त बनेगा। उदय का मतलब होता है उगना, अस्त मीन्स होता है डूबना। तो सूर्योदय यानी सूर्य जब उगता है, सूर्यास्त यानी सूर्य जब डूबता है, तो वो समय आपको कैसा लगता है, उसका जो दृश्य नज़ारा होता है वो आपको कैसा लगता है। तो सूरज के उगते वक्त और सूरज के डूबते वक्त जो सूरज क्या की लालिमा है ना, वो बहुत ही मन को भाता है। सूरज एकदम लाल लाल दिखता है, उसका जो प्रकाश है पूरा फैल जाता है तो और बढ़िया लगता है। आसमान में जब फैल जाता है ना तो बहुत ही बढ़िया लगता है। ये दृश्य देखने में बहुत ही मन को भाता है। उत्तर हो जाएगा मुझे सूर्योदय या सूर्यास्त के समय का दृश्य मनोरम लगता है। मनोरम यानी मन को भाने वाला। मुझे सूर्योदय या सूर्यास्त के समय का दृश्य मनोरम लगता है। सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य लाल दिखता है। सूर्य की यही लालिमा वातावरण को अद्भुत स्वरूप प्रदान करके इसे जीवंत करती है। यह दृश्य जी भर देखने के बाद भी मन नहीं भरता। तो दृश्य ऐसा देखने में लगता है ना कि जी भर के देखते हैं फिर भी मन नहीं भरता, और ऐसा लगता है कि जीवंत एकदम जीवन प्रदान कर रहा है, ठीक है ना, एकदम नया स्वरूप प्रदान कर देता है, ठीक है, एक नया माहौल बन जाता है सुबह में और शाम में। फाइव है, हिमालय पर्वत की कुछ अन्य चोटियों के नाम पता करके लिखिए। तो यहाँ ध्यान से समझिएगा, कुछ अन्य चोटियों के नाम, कुछ अन्य चोटियों के नाम। तो ये जो लेख है पटना से नाथुला की यात्रा, उसमें कंचनजंगा के बारे में बताएगा, तो आपको वो छोड़कर लिखना है। कुछ अन्य चोटियों का नाम बोल रहा है ना, तो कंचनजंगा चोटी का जो नाम बताया गया उसके बारे में बहुत कुछ बताया गया है पटना से नाथुला की यात्रा में, तो उसको छोड़ करके लिखना है।
देखो उत्तर हो जाएगा, हिमालय पर्वत की कुछ अन्य चोटियों के नाम निम्नलिखित हैं। निम्नलिखित मीन्स क्या होता है? नीचे लिखा हुआ है। निम्न मीन्स नीचे होता है, लिखित मीन्स लिखा गया है, तो नीचे लिखा हुआ है। देखिए फर्स्ट है माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट कहाँ? नेपाल में है और ये दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है। इसकी ऊंचाई कितना है? Eight eight four eight metre. कितना है? Eight eight four eight metre. चलिए आगे बढ़ते हैं। के टू, के टू को आपको बता चुके हैं, इसका फुल फॉर्म होता है गॉडविन ऑस्टिन, ये होता है। और ये कहाँ है? पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर। अधिकृत मतलब अधिकार किया है। देखिए कश्मीर का छोटा सा इलाका पाकिस्तान के कब्जे में है, तो वहीं पर उसी कश्मीर में के टू है। दुनिया की जो चोटी है ना, सबसे ऊंची चोटी है, उसमें सेकंड नंबर पे आता है। और इसकी ऊंचाई कितना है? Eight six one one metre. Third बढ़ते हैं नंगा पर्वत। ये कहाँ है? जम्मू कश्मीर में है, जम्मू कश्मीर। फोर है कामेट, नंदा देवी, त्रिशूल, बंदरपूंछ और बद्रीनाथ। ये उत्तराखंड में है। उत्तराखंड, उत्तराखंड आपको हिंदी के फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा चुके हैं। उत्तराखंड है ना, वो सबसे ऊपर है, ठीक ना। और ये पहाड़ी इलाका, पहाड़ी इलाका आपको बताया था सबसे ऊपर कौन है? जम्मू कश्मीर, लद्दाख, उसके जस्ट नीचे क्या आता है? हिमाचल प्रदेश। उसके अगर राइट साइड बढ़ेंगे ना, राइट साइड पूरब में, ठीक है, पूरब, तो पूरब में क्या था? उत्तराखंड था। देखिए इसी में देखिए उत्तराखंड तो उत्तर में रहेगा, ठीक है। तो वो पहाड़ी इलाका है ना, तो ढेर सारा वहाँ पर पहाड़ है, तो इधर से क्या, क्या गुजरता है? हिमालय की पर्वत श्रेणी गुजरती है, तो इसमें ढेर सारा पहाड़ है उत्तराखंड में। देखिए कामेट हो गया, नंदा देवी, त्रिशूल, बंदरपूंछ और बद्रीनाथ। इसमें है ना बद्रीनाथ बहुत ही फेमस है और नंदा देवी बहुत फेमस है। तो ये दोनों का नाम एकदम लिखना एकदम बहुत जरूरी है। फाइव में है धौलागिरी, गौरी शंकर, अन्नपूर्णा और सालू। ये कहाँ है? नेपाल में है। नेपाल भारत के ऊपर है। नेपाल भारत के ऊपर क्या, बिहार में, में हम सब हैं, तो बिहार के ऊपर है। सिक्स है नामचा बड़वा। नामचा बड़वा ये कहाँ है? तिब्बत में है। तिब्बत क्या है? भारत के ऊपर में है। और तिब्बत एक देश था पहले, तब पूछेगा कि अब क्या है, गायब थोड़ी हो जाएगा। तो देखिए तिब्बत एक देश था लेकिन अब नहीं है, अब उस पर चाइना अधिकार कर लिया, तो अब चाइना के कब्जे में है वो, चाइना के कब्जे में है। देखिए अगर नंगा पर्वत की बात करेंगे तो हिमालय के सबसे पश्चिम में है। तो पूछेगा अगर आपको कहीं कि नंगा पर्वत हिमालय के किस दिशा में है, तो लिखेंगे नंगा पर्वत हिमालय के सबसे पश्चिमी दिशा में है। तो सबसे पश्चिम में कौन है? नंगा पर्वत है। और सबसे पूरब में कौन है? नामचा बड़वा है। नामचा बड़वा, ये जो नामचा बड़वा है ना, सबसे पूरब में है, हिमालय के सबसे पूरब में। आपको बता चुके हैं हिमालय कोई पहाड़ नहीं है, हिमालय पहाड़ों की श्रेणी है, इसमें ढेर सारा पहाड़ है और कुछ कुछ पहाड़ का अध्ययन हम लोग इसमें कर लिए हैं।
सिक्स है, भारत के कुछ अन्य पर्वतीय स्थलों के नाम पता करके लिखिए। तो भारत के कुछ अन्य पर्वतीय स्थलों के नाम पता करके लिखना है। यहाँ पर आप ध्यान से समझिएगा, कुछ अन्य अन्य तो जो लेख है पटना से नाथुला की यात्रा, इसमें लेखक पश्चिम बंगाल की जो पहाड़ी इलाका है ना, दार्जिलिंग, उसका बात करते हैं, नाथुला की बात करते हैं जो सिक्किम में है, और सिक्किम की राजधानी जो गंगटोक है वो भी पहाड़ी इलाका है, ठीक, उसका बात करते हैं। तो ये तीनों को छोड़कर आपको बताना, ठीक है ना, ये तीनों को छोड़कर बताना, इसलिए यहाँ पर बोला गया कुछ अन्य पर्वतीय स्थलों का नाम बताया। स्थल में क्या होता है, जगह। उत्तर हो जाएगा भारत के कुछ अन्य पर्वतीय स्थलों के नाम निम्नलिखित है। निम्नलिखित यानी नीचे लिखा हुआ है। पहला है गुलमर्ग एवं पहलगाम। तो दो इलाका है, दो, ये जो है ना दो इलाका है, एक एक। तो सबसे पहले आप मैप पढ़ लीजिए, तब आपको पता चलेगा ना कि किधर है। जैसे हिमाचल प्रदेश कहाँ, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर कहाँ है, ठीक है। तो अगर आप मैप नहीं पढ़े हैं तो हिंदी का जो फर्स्ट चैप्टर पढ़ा है हिंद देश के निवासी, उसमें बताया है सारा सब्जेक्ट एक दूसरे से रिलेटेड है, तो किसी भी सब्जेक्ट को हल्के में मत लीजिए। देख रहे हिंदी में पढ़ना था राज्य के बारे में, अब देखिए राज्य के काम इसमें आ रहा है, आ रहा है ना, तो सारे सब्जेक्ट एक दूसरे से रिलेटेड है, तो सभी सब्जेक्ट पर तुम इक्वली ध्यान दीजिए। तो जम्मू कश्मीर में है गुलमर्ग और पहलगाम, और एक क्या है, जम्मू कश्मीर कहाँ है, ऊपर है, सबसे ऊपर यानी उत्तर। सेकंड है मनाली, शिमला, कुल्लू घाटी और मंडी, ये सबके सब हिमाचल प्रदेश में है। तो देखिए ऊपर से क्या है, हिमालय गुजरता है, ठीक है ना, जम्मू कश्मीर जो लद्दाख वाला एरिया है वहाँ से होते हुए अरुणाचल प्रदेश तक जाता है। थर्ड है नैनीताल, रानीखेत, मसूरी, ये कहाँ है, उत्तराखंड में। इसमें सबसे ज़्यादा फेमस पता है मसूरी है, बहुत ज़्यादा फेमस है। ये तीनों इलाका बहुत ही फेमस है अपने प्राकृतिक दृश्य के लिए। आपको पहाड़ों का नज़ारा लेना है ना तो ये सब में जगह जाइए तो मज़ा आ जाएगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा फेमस है मसूरी। और हिमाचल प्रदेश में क्या है, कसौली है, कसौली, ठीक है। ये हमारे हिमाचल प्रदेश पढ़ चुके हैं ना, तो हिमाचल प्रदेश में एक और है कसौली है। पश्चिम बंगाल में मिरिक है, और क्या है, दार्जिलिंग है। दार्जिलिंग वहाँ पर ना चाय का खेती होता है, चाय कॉफ़ी, ठीक है। लेकिन हमको दार्जिलिंग का नाम तो लिखना नहीं है, क्योंकि दार्जिलिंग का बताया गया है लेख में, तो बोला जा रहा है कुछ अन्य है, उसको छोड़कर लिखना है। देखो पश्चिम बंगाल में क्या है, मिरिक है। तमिलनाडु, अब बढ़ते हैं तमिलनाडु। तमिलनाडु क्या सबसे नीचे है, केरल और तमिलनाडु क्या सबसे नीचे है, तो वही बोला जा रहा है। तमिलनाडु में क्या ऊटी है और कुन्नूर है। ये ऊटी है ना बहुत ज़्यादा फेमस है तमिलनाडु में, ये पहाड़ी इलाका है।
और अगर बात करें केरल का, तो केरल में क्या है? पेरियार है, पेरियार, ठीक है। तमिलनाडु से केरल कैसे पहुंच गए? क्योंकि दोनों बगल बगल में है इसलिए पहुंच गए। अब चलिए बढ़ते हैं, महाराष्ट्र में है खंडाला और महाबलेश्वर। तो पर्वतीय स्थल का नाम पूछ रहा था, यानी पहाड़ी इलाका, तो ये सब पहाड़ी इलाका है। ठीक है, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के बीच में है, तो मध्य प्रदेश में है पंचमढ़ी पर्वतीय स्थल। देखिए राजस्थान कहाँ? पश्चिम में है, तो राजस्थान में है पर्वतीय स्थल माउंट आबू, तो ये बहुत ही फेमस है माउंट आबू। देखिए राजस्थान में ये मत समझिएगा कि खाली बालू ही बालू है, खाली रेगिस्तान ही है, ऐसा नहीं है। राजस्थान के बीचों बीच गुजरता है अरावली पर्वत, ठीक ना, अरावली पर्वत गुजरता है, उसके लेफ्ट साइड में क्या है? बालू ही बालू है, ठीक है। और राइट साइड में क्या है? पूरा हरा भरा है, जैसे हम सबका जो राज्य है उसी तरह वहाँ भी है। तो अरावली पर्वत है ना, तो उसी के नज़दीक है ये माउंट आबू, ठीक है, राजस्थान में है। अब पढ़ेंगे बताइए, तो बताएंगे। क्वेश्चन है, ठंडे इलाके के जंतुओं के शरीर पर बड़े बड़े बाल क्यों पाए जाते हैं? तो लेख में लेखक याक का वर्णन किए, याक जिसके शरीर पर ना ढेर सारे बाल होते हैं, तो वो उसको ठंड से बचाता है। भालू हो गया, बंदर हो गया, याक हो गया, ठीक है। तो ये सब है ना, ये सब के शरीर पर ढेर सारे बड़े बड़े बाल होते हैं, क्यों? क्योंकि ये इनको ठंड से बचाता है, तब ना पर्वतीय स्थलों पे वो रह पाते हैं, क्योंकि पहाड़ के पास रहिएगा ना तो बहुत ज़्यादा ठंडा लगेगा। देखो उत्तर हो जाएगा, जंतुओं के शरीर पर के बड़े बड़े बाल उनके शरीर को गर्म रखते हैं, जिससे वे ठंडे इलाकों की अत्यधिक ठंड को सह पाते हैं। इसलिए ठंडे इलाके के जंतुओं के शरीर पर बड़े बड़े बाल पाए जाते हैं। आगे आपको समझ में? तो बस इसका काम यही है, बड़े बड़े बालों का ठंड से बचाना, हमारे शरीर को गर्म रखना। जानवरों का जो रहता है ना बाल, तो इतना बड़ा बड़ा बाल रहता है कि उसके शरीर से ना हवा ठेक भी नहीं पाता, सिर्फ बाले से ठेक पाता, उनके त्वचा से ठेक भी नहीं पाता, तो ठंडा तो लगेगा ही नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेंजिंग नोर्गे के बारे में अपने शब्दों में लिखिए। ठीक है, तेंजिंग नोर्गे, यही तेंजिंग नोर्गे हैं, ठीक है ना। ये तो भारतीय मूल के नहीं है, लेकिन भारतीय मूल के फिर बन गए हैं, भारत की नागरिकता फिर ले लिए थे। ठीक है, तो तेंजिंग नोर्गे बहुत ही फेमस है। ठीक है, ये माउंट एवरेस्ट पर पहुंचने वाले ना पहले व्यक्ति हैं, पहले। और इनके साथ में एक और थे, कौन थे? एडमंड हिलेरी थे। ठीक है, वो न्यूजीलैंड के थे। आगे पढ़ेंगे इसमें। तो पूछ रहा था तेंजिंग नोर्गे के बारे में अपने शब्दों में लिखिए। ठीक है, किताब से छापना नहीं है, अपने शब्दों में लिखना है। तो उत्तर हो जाएगा, तेंजिंग नोर्गे का जन्म तिब्बत में हुआ था। तिब्बत भारत के ऊपर, ठीक है, पहले एक देश था लेकिन चाइना इस पर अधिकार कर लिया, ठीक है, तब चाइना के अंतर्गत आता है। तो तेंजिंग नोर्गे का जन्म तिब्बत में हुआ था, फिर वह भारत के मूल निवासी बन गया। मूल मतलब क्या, हमेशा के लिए यहीं बस गया, ठीक है, हमेशा के लिए यहीं।
देखिए, मूल निवासी में होता है कहीं जाके हमेशा के लिए बस जाना, तो फिर भारत में हमेशा के लिए बस गया। जन्म तो हुआ तिब्बत में, लेकिन फिर भारत में हमेशा बस गए हैं। पर्वतारोहियों के साथ वे 20 साल की उम्र से ही कूली के रूप में साथ जाते रहते थे। ठीक है, जो पर्वतारोही है ना, पर्वतारोही बोलेंगे जो पहाड़ पर चढ़ रहे हैं, ठीक है ना, पहाड़ पर चढ़ रहे हैं, तो बहुत सारा एंटरटेनमेंट के लिए पहाड़ पर चढ़ते हैं और फिर कारनामा करने के लिए, ताकि इतिहास के पन्नों में उनका नाम लिखा जाए। ठीक है, जैसे तेंजिंग नोर्गे का लिखा गया ना, इतिहास के पन्नों में इनका नाम लिखा गया, क्योंकि ये पहले व्यक्ति थे, एक और थे एडमंड हिलेरी, दोनों साथ में मिलकर माउंट एवरेस्ट पर सबसे पहली बार क्या चढ़ाई किए थे। तो 20 साल की उम्र, 20 साल की कच्ची उम्र से ही वो कूली का काम करते थे। सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है, वो पर्वत पे चढ़ते थे ना जो लोग, तो उनका सामान ढो के वो ऊपर ले जाते थे, क्योंकि ये एक्सपर्ट थे, बचपन से ही वो पहाड़ पर चढ़ते रहते थे, तो एक्सपर्ट थे। तो इनका ये रोजगार था, कूली का रोजगार था। तेंजिंग नोर्गे और न्यूजीलैंड के सर एडमंड हिलरी दोनों साथ मिलकर 29 मई उन्नीस सौ तिरपन को माउंट एवरेस्ट की चोटी पर चढ़ाई करने वाले पहले व्यक्ति बने। ठीक है, कौन-कौन थे? तेंजिंग नोर्गे, ये कहाँ? भारत के, तिब्बत में जन्म हुआ लेकिन भारत के निवासी बन गए थे, आपको बताएं। तेंजिंग नोर्गे भारत के और न्यूजीलैंड के सर एडमंड हिलरी। न्यूजीलैंड कहाँ है? नीचे है, ऑस्ट्रेलिया के बगल में। जैसे ये मैप देख सकते हैं आप, देखिए ये ऑस्ट्रेलिया है और इसके जस्ट नीचे क्या है? न्यूजीलैंड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्वतारोहण के लिए क्या-क्या तैयारी करनी पड़ती है? पर्वतारोहण के लिए, पर्वतारोहण मतलब क्या? पर्वत पर चढ़ेंगे तो पर्वत पर चढ़ने के लिए क्या-क्या तैयारी करनी पड़ती है? उत्तर हो जाएगा, पर्वतारोहण के लिए पर्वतारोही दलों को टेंट, रस्सी, पर्वतारोहण के लिए जरूरी औजार जैसे कुल्हाड़ी, कुदाल इत्यादि, बर्फ में सोने के लिए स्लीपिंग बैग, पर्याप्त भोजन, पानी, गर्म कपड़े, दस्ताने, टोपी, कांटेदार जूते इत्यादि को अपने साथ ले जाने की तैयारी करनी पड़ती है। ठीक है ना, ले जाने की तैयारी करनी पड़ती है। तो देखिए यहाँ ध्यान से समझिएगा, और क्या क्या चाहिए? ऑक्सीजन का सिलेंडर भी चाहिए, क्योंकि ऊपर जैसे बढ़ते हैं ना तो ऑक्सीजन की मात्रा बहुत कमने लगती है, तो सांस कैसे लेंगे? ऑक्सीजन का सिलेंडर ले ले जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर कांटेदार जूते के बाद ना ऑक्सीजन का सिलेंडर लिख लीजिए, ऑक्सीजन का सिलेंडर, ठीक है, कॉमा देखें, जूते के बाद कॉमा, फिर ऑक्सीजन का सिलेंडर। पर्वत पर चढ़ने के लिए क्या क्या चाहिए? टेंट चाहिए, ऊपर जाकर रुकेंगे ना, ये ऐसा थोड़ी होगा एकदम लगातार एकदम चलते जाएंगे। फिर रस्सी चाहिए, ठीक है, फिर चाहिए जोड़ी औजार जैसे कुल्हाड़ी, कुदाल, ठीक है, इत्यादि लिखे हैं। और भी ज़्यादा औजार चाहिए होता है, ठीक है ना, और भी ज़्यादा औजार चाहिए होता है। तो देखिए वहाँ पर रस्सी की सहायता से चढ़ेंगे। फिर क्या है, फिर कहीं कहीं होता है तो एकदम सीधा ढलान मिलता है, एकदम सीधा ढलान 90 डिग्री पे, तो वहाँ पर क्या करते हैं, कुदाल उदाल लिए हुए रहते हैं तो उसे घोपते हैं, फिर ऊपर चढ़ते हैं, फिर घोपते हैं, फिर ऊपर चढ़ते हैं, इस तरह से वो चढ़ते हैं। और बर्फ पर सोने के लिए क्या स्लीपिंग बैग रखेंगे, स्लीपिंग बैग, ठीक है। बर्फ पे ऐसे नॉर्मल कपड़ा ले जाएंगे तो, तो भींग ही जाएगा। फिर भोजन भी पर्याप्त रखना और कितना भोजन रखना, ठीक है, हल्का भोजन रखना, ऐसा भोजन वो रखते हैं ना, ठीक है, जिससे गर्मी ज़्यादा मिले और वो ज़्यादा भारी नहीं होना चाहिए। जैसे चावल रोटी ये सब नहीं ले जाएंगे, कितने दिन तक खाएंगे, और भारी भी रहता है ना, तो बहुत सारा चीज़ दवाई ले जाते हैं, तो छोटा छोटा दवाई जो उनको बहुत ऊर्जा देता है, उनके शरीर को गर्म रखता है, इस तरह से ले जाते हैं। तो पानी तो ले ही जाएंगे, तो क्या पियेंगे, बर्फ़ रहेगा ना वहाँ पर, बर्फ़ रहेगा, ठीक है। तो बर्फ़ अगर हम खाएंगे ना तो वो प्यास नहीं बुझेगा। और गर्म कपड़े, दस्ताने, टोपी, कांटेदार जूते, कांटेदार जूता होता है, ठीक है ना, जूते के नीचे एकदम काटी काटी जैसा निकला हुआ रहता है। तो क्या करते हैं, जब बर्फ़ पे चढ़ते हैं ना तो थोड़ा सा घप जाता है, ठीक है, थोड़ा सा घप जाता है, ठीक है। तो बर्फ़ नहीं टूटेगा क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंडा है ना, तो पूरा बर्फ़ जमा हुआ है। तो ऐसा हम सोचेंगे पैर में जो कांटा लगा हुआ है, यानी जूता में जो कांटा लगा हुआ है, ठीक है, तो उससे बर्फ़ टूट जाएगा, फिर पानी बन जाएगा, तो ऐसा नहीं, वहाँ पर ठंड बहुत ज़्यादा रहता है। तो इन सब चीज़ों की जरूरत पड़ेगा। और क्या जरूरत पड़ेगा, ऑक्सीजन का सिलेंडर। तो यहाँ पर ऑक्सीजन का सिलेंडर कॉमा करके लिख लीजिए। पिछले पृष्ठ पर दो जाने माने पर्वतारोहियों के चित्र दर्शाए गए हैं, ये आपको क्या-क्या पहने दिखाई पड़ रहे हैं। तो देखिए ये दोनों हैं, ये है तेंजिंग नोर्गे और ये हैं एडमंड हिलरी। तेंजिंग नोर्गे भारत के हैं और ये न्यूजीलैंड के हैं, ठीक है। तो इनका ध्यान दीजिएगा, ये तिब्बत में इनका जन्म हुआ, नेपाल में इनका बचपन गुजरा, नेपाल में, ठीक है। तो इनका बहुत कन्फ्यूजन है। देखिए क्या, ध्यान से समझिए, ये तिब्बत में जन्म हुआ, नेपाल में इनका बचपन गुजरा और फिर भारत के मूल निवासी बन गए, भारत की नागरिकता ले लिए, और ये है न्यूजीलैंड के। तो बोला जा रहा है जो फोटो में है ना, फोटो में जो दिखाई पड़ रहा है फोटो, तो इसमें ये क्या-क्या पहने हुए हैं। देखिए यहाँ पर दिखाई पड़ रहा आँख पर पहनने के लिए चश्मा, क्यों? क्योंकि बहुत धूल उड़ेगा ना, बहुत आंधी होगा तो आँख में चला जाएगा, आँख में चला जाएगा तो सम-, समझिए पहाड़ पर चढ़ रहे हैं, ठीक है, तो गिरने का बहुत चांस रहेगा। और क्या पहने हुए हैं, ये सूट पहने हुए हैं, विशेष सूट, ये नॉर्मल कपड़ा नहीं है, ये इनको बहुत ही ठंड से बचाता है, ठीक है ना, बहुत ही ठंड से बचाता है। तो नॉर्मल कपड़ा नहीं, ये विशेष प्रकार का सूट है। ये हो गया चश्मा हो गया। ये देखिए ऑक्सीजन का सिलेंडर, आपको दिखाई पड़ रहा है, दो दो ऑक्सीजन का सिलेंडर लिए हुए हैं, दो दो ऑक्सीजन का सिलेंडर, क्योंकि इनको माउंट एवरेस्ट पर चढ़ना भी था और फिर उतरना भी था, तो ऑक्सीजन ज़्यादा ले जाना पड़ेगा ना। ये हो गया। अब सोचिए ऑक्सीजन का सिलेंडर भारी होता है, ये लेके ऊपर चढ़ना है, ठीक है ना। इसलिए जो भोजन वोजन रहता है ना, तो हल्का भोजन ले जाता है, ऐसा भोजन ले जाते हैं ना जो ज़्यादा ऊर्जा दे, ज़्यादा शक्ति दे, लेकिन ज़्यादा भारी वो नहीं हो।
और ऑक्सीजन सिलेंडर से ये पाइप जुड़ा हुआ, ठीक है, और ये यहाँ पर मुंह में लगाएंगे, ये हो गया। अब देखिए और क्या दिख रहा है आपको, ये जो हाथ है ना ये, ठीक है, तो हाथ में तो ग्लव्स दिखाई नहीं पड़ रहा हमको, आप ध्यान से देखिएगा आपको ग्लव्स दिखाई पड़ रहा है कि नहीं। तो यहाँ देखिएगा ये ठीक से दिखाई नहीं पड़ रहा, ठीक है, तो आप देखकर बताइएगा ना कि आपको ये हाथ दिख रहा है कि नहीं, यहाँ पर हाथ दिख रहा है कि नहीं, ठीक है। अगर आपको दिख रहा है तो यहाँ पर समझिए कि वो ग्लव्स पहने हुए हैं, ठीक है, ग्लव्स। तो आपको हाथ का ग्लव्स दिखाई पड़ रहा है कि नहीं पड़ रहा, आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। तो बोल रहा है क्या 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 पहने दिखाई पड़ रहे हैं, जो पहने हुए आपको दिखाई पड़ रहे हैं बस उसी का नाम लिखना है, ठीक है, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं लिखना है। तो ये नहीं कि पैर में जूता भी होगा, ठीक है, तो ये, ये जूता नहीं लिखेंगे क्योंकि इसमें दिखाई नहीं पड़ रहा, ठीक है। और ग्लव्स में थोड़ा दिक्कत है, ये ग्लव्स दिखाई पड़ रहा है कि नहीं पड़ रहा, वो साफ दिखाई नहीं पड़ रहा, तो आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में, इनका तो ग्लव्स नहीं दिखाई पड़ रहा। और देखिए और क्या दिखाई पड़ रहा है, ये टोपी पहने हुए, टोपी, ठीक है ना। देखिए ये दोनों क्या पहने हुए हैं, इनका टोपी अच्छे से दिखाई पड़ रहा है, टोपी पहने हुए, तो ये सब लिख देंगे। उत्तर हो जाएगा तेंजिंग नोर्गे और सर एडमंड हिलरी एक विशेष प्रकार का पर्वतारोही सूट, आंखों पर बड़ा सा चश्मा, पीठ पीछे ऑक्सीजन के सिलेंडर और सिर की सुरक्षा के लिए विशेष प्रकार का टोपी पहने दिखाई पड़ रहे हैं, ठीक है। तो क्या क्या दिखाई पड़ रहा है, सूट पहने हुए थे, चश्मा, ऑक्सीजन का सिलेंडर और टोपी, ये फोटो में दिखाई पड़ रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्हें ऐसे कपड़ों की जरूरत क्यों पड़ती है, ठीक है ना। तो सिर्फ कपड़ा के बारे में पूछ रहा है, सिर्फ कपड़ा के बारे में। तो बोला जा रहा है कि उन्हें ऐसे कपड़ों की जरूरत क्यों पड़ती है, तो लिखेंगे पर्वतारोहियों को ऊंचाई पर जाने के बाद बारिश, आंधी तूफान और अत्यधिक ठंड का मुकाबला करना पड़ता है। विशेष प्रकार के कपड़े उन्हें अत्यधिक ठंड और बारिश से बचाते हैं तथा आंधी आने पर ये कपड़े हवा के दबाव को कम करते हैं। तो वहाँ पर आंधी भी तो चलता है, ठीक है ना, आंधी भी चलता है। और जैसे पॉलीथीन का कपड़ा होता है ना, कृत्रिम रेशा का कपड़ा, जैसे नायलॉन, रियॉन, पॉलिस्टर, ठीक है, जैसे आप देखे होंगे पानी का सूट, जो बारिश होगा, कितना बारिश होगा तो वो हम भीगते नहीं हैं, तो वही है, तो उसी तरह का वो कपड़ा रहता है। तो उनका जो कपड़ा है दोनों से बचाता है, बारिश से भी बचाएगा तो बारिश होगा तो भीगेंगे नहीं, और अत्यधिक ठंड से भी बचाता है, क्योंकि पहाड़ पर बहुत ठंड होता है ना। और जब आंधी उंधी आता है तो, तो हवा का दबाव कम करता है उनका कपड़ा।